कितनी भी हॉलीवुड या बॉलीवुड movie देख लो, एनिमेटेड मूवीज के लिए सबके दिल में एक स्पेशल जगह होती है। Because anime एक ऐसा मीडियम है जहां आपको प्रेम रतन धन पायो से लेकर पायरेट्स ऑफ कैरेबियन दोनों साथ देखने मिल सकता है। सो हे गाइस, मेरा नाम है indian animebros और आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है जिसका टाइटल है top 10 anime movies part 2। अब आप सोचोगे मैं टाइटल क्यों रिपीट करता हूँ, तुम सब अनपढ़ तो हो नहीं, लेकिन भैया करना पड़ता है, वरना मूवीज में भी लोग AOT कहाँ है पूछते हैं। वैसे आपने इसका पार्ट 1 नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक आ रहा होगा, तो इस वीडियो के बाद उसको चेकआउट करना मत भूलना। तो सबसे पहले नंबर 10 पे आता है in the corner of the world. As the title suggest, ये कहानी सेट है जापान में, जहां हम सबको हिरोशिमा नागासाकी बॉम्बिंग के बारे में तो पता ही है, पर जापान में हिरोशिमा के अलावा भी कई ऐसे शहर थे जहां पर तरह तरह की बॉम्बिंग होती थी। उन्हीं शहरों में से एक में रहती है हमारी मेन कैरेक्टर सुजुरानो, जो काफी ज्यादा इनोसेंट है। अनलाइक अस, उसके और उसके परिवार वालों की खुशी का कारण है उसकी हरकतें, कजब उसे आदत है डे ड्रीमिंग की, सो अपने ही इमेजिनेशन में वो खुश रहती है। बट ये खुशी कितने दिन तक रहेगी हमें नहीं पता, क्योंकि जापान वर्ल्ड वॉर के चपेट में आ चुका है और हमें दिखाया जाता है कि जापान की क्या हालत होती है वॉर के पहले और वॉर के बाद। हिरोशिमा के ब्लास्ट के अलावा बाकी शहरों पे क्या इफेक्ट पड़ता है ये भी हमें anime में देखने को मिलेगा। कई बार anime में कोशिश की गई है कि इस इमोशनल और डिप्रेसिंग स्टोरी को काफी न्यूट्रल वे में दिखाया जा सके। अब वो कोशिश कामयाब हुई या नहीं वो तो आपको movie देखने पे पता चलेगा, जिसे एनिमेट करा है स्टूडियो मापा ने। पर मेरे ख्याल से इसके एनिमेशन को इंटेंशनली ओल्ड रखा गया है क्योंकि ये movie 90s में सेट है। अगले नंबर पे जाने से पहले मैं आपके लिए लाया हूँ हमारे आज का स्पॉन्सर्ड ऐप जिसका नाम है Rummy circle. ये एक स्किल दिखाने वाली काफी सेफ गेमिंग ऐप है जिसमें रमी खेल खेल कर आप पैसे जीत सकते हैं। Rummy circle एक सेफ एंड सिक्योर्ड ऐप है जहां 1 करोड़ से भी ज्यादा एक्टिव प्लेयर्स है। तो अगर आपको रमी खेलना आता है तो खेल कर पैसे जीत सकते हो, और अगर आपको नहीं आता तो इसमें प्रैक्टिस गेम्स खेल के आसानी से सीख सकते हो और फिर कैश गेम्स में एंट्री मार के जीत सकते हो। इस पे डिपॉजिट करने का तरीका काफी सेफ है जिसमें आप Paytm, PhonePe, credit debit card के द्वारा डिपॉजिट कर सकते हो और आपके पहले डिपॉजिट पर ही 2000 तक का welcome bonus मिलेगा। Rummy circle पे रमी खेलना काफी आसान है जो फोन में काफी स्मूथली भी चल जाती है, जो कि आप खुद ही स्क्रीन पर देख सकते हो। सो गाइस, आप भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से अभी डाउनलोड करें और रजिस्टर करके डिपॉजिट करते ही 2000 तक का welcome bonus पाए। आप भी रमी खेलो और कैश जीतो।
इस खेल में वित्तीय जोखिम के भी शामिल है और आपको नशे की लत भी लग सकती है। कृपया इस खेल को अपने जोखिम पे और जिम्मेवारी पर खेलें।
Again I am saying it's sponsored app जिसके बारे में मैंने रिसर्च करी, रिव्यूज पढ़े तो पता चला ये काफी पुरानी कंपनी है जिससे कुछ लोग सच में अर्न भी कर रहे हैं। Still it's a skill based gambling game, so I would suggest only invest what you can afford to lose. 9th पे है माँ की आंख। ये movie एक ऐसी लीग में है जिसका डेप्थ एक्सप्लेन करने में आपका शब्दकोश भी कम पड़ जाएगा। स्टोरी सेट एक ऐसे वर्ल्ड में जहाँ है ह्यूमंस और माकिया, जो एक तरह के स्पेशल बींग्स है जिनकी एज नहीं बढ़ती या नॉर्मल ह्यूमन से बहुत धीरे बढ़ती है। ह्यूमंस और Maquia सेपरेटली अपनी जिंदगी में खुश है अनटिल इंसान Maquia पे हमला कर देते, लाइक रशियंस ओवर यूक्रेन। ये हमला क्यों हुआ हमें नहीं पता, बट अचानक एक रात कुछ ह्यूमंस ड्रैगन पे सवार होकर Maquia पे हमला कर देते, लेकिन इसी हमले में एक ड्रैगन एक Maquia को उठाकर कहीं दूर ले जाता है एंड वॉर के कारण वो जगह भी बहुत बुरी हालत में होती है। वैसी बेजान जगह पे खुद आधी जान वाली अपनी मेन कैरेक्टर जो सिर्फ 15 साल की है उसे एक बच्चा मिलता है और वो डिसाइड करती है कि वो इस बच्चे को बड़ा करेगी एंड यही से उसकी जर्नी की शुरुआत होती है। Maquia बच्चे को लेके एक जगह ज्यादा दिन नहीं रुक सकती क्योंकि फिर लोगों को शक होने लगेगा कि इसकी एज क्यों नहीं बढ़ रही, और इसके अलावा भी उसे और उसके बच्चे को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। anime में आपको इमोशंस काफी अच्छे से डिलीवर किए जाते हैं एंड हमेशा इमोशंस का मतलब सैडनेस नहीं होता। कैरेक्टर्स की बात करें तो वो भी काफी ज्यादा वेल रिटर्न है, अपने रोल में फिट बैठते हैं। इस movie को एनिमेट करा है स्टूडियो PA works ने और आर्ट स्टाइल भी काफी बढ़िया है। तो 8वें नंबर पे आता है स्वॉर्ड ऑफ the stranger. अगर आप कट्टर slice of life and romance type movie देखकर परेशान हो चुके हो तो ये movie आपके लिए है, जो सेट है जापान के सेंगोकू पीरियड में, जब आए दिन वहां सिविल वॉर हो जाया करती थी। और उसी टाइम हमारा मेन कैरेक्टर कोतारू, जो मैं भूल गया कितने साल का है, बट बच्चा है, एक बौद्ध टेम्पल में अपने डॉग के साथ रहता है। बट अचानक उसके टेम्पल पर कुछ चाइनीज लोगों के अटैक होने के कारण टेम्पल डिस्ट्रॉय हो जाता है। कोतारू अपनी जान बचाकर वहां से भागता है और एक अबैंडन्ड बुद्धा टेम्पल में छुप जाता है। वहां उसकी मुलाकात एक वॉरियर से होती है जो अपना नाम नानाशी बताता है। सो कोतारू उससे प्रोटेक्शन मांगता है, बचाओ भाई। एंड सिंस नानाशी वेला है जो कोतारू की बात मान भी जाता है और उसे संरक्षण देता है। नानाशी इतना मिस्टीरियस है कि उसके पास्ट के बारे में भी हमें ज्यादा कुछ नहीं बताया गया, बट आगे देखने के बाद आपको उसकी सच्चाई पता चलेगी और ये भी पता चलेगा कि कोतारू पे लगातार अटैक्स हो क्यों रहे। इस movie की खास बात यह है कि इसके एक्शन सीन्स जो काफी ज्यादा ओरिजिनल एंड प्योर लगते हैं, movie स्टार्ट होते ही अपना पेस पकड़ लेती है। सो कब एंड हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। इसे एनिमेट करा है स्टूडियो बोन्स ने। आप में से काफी लोगों ने movie भले ही ना देखी हो, कहीं ना कहीं इसका नाम जरूर सुना होगा, पातमा, पतिमा, इन्वर्टेड जो भी हो। ये सेट है एक ऐसे वर्ल्ड में जहां एक ग्रेविटी एक्सपेरिमेंट फेल होने के कारण काफी सारे रैंडम लोग एंड चीजें इन्वर्ट हो चुकी है और अब वर्ल्ड में दो टाइप के लोग हैं, पहले तो नॉर्मल, दूसरे उल्टी खोपड़ी के, बेसिकली इन्वर्ट्स। जहां हमारा मेन कैरेक्टर एज एक नॉर्मल ह्यूमन है और हमारी फीमेल मेन कैरेक्टर एक उल्टी खोपड़ी की, हमेशा की तरह। ये दोनों एक एक्सीडेंट नहीं ब्यूटीफुल एक्सीडेंट के कारण एक दूसरे से मिलते हैं। कुछ समय बाद उस सिटी के गवर्नमेंट से ऑर्डर आता है इन्वर्ट्स को खत्म कर देने का एंड इस ऑपरेशन के शुरू होते ही पतिमा के साथ साथ सारे इन्वर्ट्स की लाइफ खतरे में आ जाती है। अब इसके साथ क्या होगा ये तो आपको movie बता देगी, बट आप सोच रहे होंगे कि इस anime को देखने का रीजन क्या है। स्टोरी तो काफी कॉमन लग रही, सो मेरे भाई movie को देखने का पॉइंट है इसकी वर्ल्ड बिल्डिंग। अब सबको पता है कुछ लोग अपसाइड डाउन है, तो हमें दोनों का पर्सपेक्टिव एज अ कहानी रिप्रेजेंट किया जाता है। This shows कि हर चीज के दो साइड्स है। इस movie के काफी सारी चीजें एंड मैसेजेस आपको movie देखते वक्त ही समझ आएगी, जिसे एनिमेट करा है स्टूडियो रिक्का ने। I want to eat your pancreas जो आता है नंबर 6 पे। जब फर्स्ट टाइम मैंने इस movie का नाम सुना था तो लगा था ये कॉमेडी movie है एंड movie देखने के बाद रियलाइज हुआ कि मैं कितना सही था। movie के स्टार्ट में आपको बता दिया जाता है हमारी मेन कैरेक्टर साकुरा के द्वारा कि उसे एक डिजीज है जिसके कारण वो कुछ टाइम बाद चली जाएगी और ये सारी बातें वो शेयर करती है हमारे मेन कैरेक्टर से, जिसका नाम भी स्पॉइलर है। एंड वो चाहती है कि लड़का उसका एंड तक साथ दे एंड अगर ना भी दे पाए तो उसके बच्चे उसके बचे हुए दिन में उसे फुल्ली एंजॉय करने में हेल्प करे। ये सारी बातें वो शेयर करती है हमारे मेन कैरेक्टर से, जिसका नाम भी स्पॉइलर है। ये प्लॉट जितना डिप्रेसिंग लगता है उससे 10 गुना ज्यादा डिप्रेसिंग है ये anime. समटाइम्स ऐसी फील आती है कि सब जानने के बाद भी कुछ नहीं कर सकते, जो कि काफी ज्यादा सोल क्रशिंग है। लेकिन इस शो के कैरेक्टर्स में आपको बहुत ज्यादा कोई कैरेक्टर डेवलपमेंट नहीं देखने मिलेगा, because characters already matured enough है इस क्राइसिस को हैंडल करने के लिए। बट मैच्योरिटी डजंट मीन कि आप इमोशनल नहीं हो सकते। अगर आपको थोड़ी सी भी सैड हार्ट वार्मिंग स्टोरी की तलाश में है तो ये movie आपके टाइम के बिल्कुल वर्थ है, जिसे एनिमेट करा है स्टूडियो व्लॉन ने। नेक्स्ट लिस्ट में आता है Howl's Moving Castle. Well, Howl's Moving Castle एक स्टूडियो गिबली की 2004 में रिलीज हुई movie है एंड हम सब जानते हैं कि स्टूडियो गिबली की मूवीज ने आज तक कितना ज्यादा इंपैक्ट डाला है anime इंडस्ट्री पर और इस movie के साथ भी कुछ ऐसा ही है। इसकी कहानी सेट है एक मैजिकल वर्ल्ड में जहां सोफी नाम की एक यंग एंड ब्यूटीफुल गर्ल है। सिर्फ movie के स्टार्टिंग के कुछ मिनट्स तक, थोड़ी देर बाद सोफी एक यंग ब्यूटीफुल लड़की से एक ओल्ड ग्रैंडमा में ट्रांसफॉर्म हो जाती है एक श्राप के कारण जो उसे मिला है which of the waste से। खुद को नॉर्मल करने के मेथड्स ढूंढते हुए सोफी एंड अप करती है एक कैसल में जो है एक हाउल नाम के विजर्ड का। विजर्ड के साथ जो सोफी की लाइफ है वो काफी होलसम तरीके से दिखाई जाती है। अपनी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढने के साथ साथ उसे काफी नई चीजें पता चल रही और अगर किसी पॉइंट पर स्टोरी के कारण movie लैग भी करती है तो इसके कैरेक्टर्स और साउंड ट्रैक्स के कारण वो मिस्टेक्स दिखाई भी नहीं देती। ओवरऑल हाउल्स मूविंग कैसल एक ब्यूटीफुली एग्जीक्यूटेड movie है जिसे एनिमेट करा है studio you know. Psychological thriller and horror. अगर कोई movie को सेल करना है तो बस ये जॉनरा घुसा दो, बट आज तक कितनी मूवीज आई है जो इसे एक्चुअली में प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर पाई, बाकी का तो पता नहीं, बट फोर्थ नंबर पे आने वाली movie perfect blue ने इस कंसेप्ट को काफी अच्छे तरीके से दिखाया। कहानी की मेन प्रोटैगनिस्ट मीमा किरिगोए ने अभी अभी एक्टिंग इंडस्ट्री को ज्वाइन करने का सोचा है, जे पॉप से स्विच होकर। एक्चुअली प्लॉट में इतना ही है, बट स्विच करने से ऐसा क्या हुआ? जॉनर में हॉरर भी था, बट हर हॉरर का मीनिंग पैरानॉर्मल या सुपरनैचुरल नहीं होता। ये सेम चीज हमें देखने मिली थी मॉन्स्टर नाम के anime से, जहां ऐसा कुछ नहीं था, but still it was horror. Story के कुछ एलिमेंट्स आपकी पूरी बॉडी को कुछ टाइम के लिए ठंडा कर देंगे एंड सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि ये क्या हुआ।
जॉब को स्विच करने के कारण मीमा अपने अंदर एक बड़ी लड़ाई लड़ रही है, जहां उसकी इमेजिनेशन पीक पर है, बट जितनी ऊंची पीक उतना ही गिरने का डर भी है। स्टोरी आपको एक इमेच्योर मीमा से mature and all knowing Mima की जर्नी का टेस्ट कराती है। समटाइम्स I wonder आगे इन फ्यूचर आने वाली movie क्या कभी ऐसा कर पाएगी। इस movie को एनिमेट करा है स्टूडियो मैड हाउस ने। One's reality can be another one's illusion. हाँ मुझे पता है ये कोट नारुतो का है, बट जो चीज हमारे लिए इजी है वो सामने वाले के लिए एक सपने की तरह हो सकती है। और यही दो आइडियाज या ड्रीम्स का कोलिजन हमें दिखाती है next movie Jose the tiger and the fish. देखो anime मूवीज के टाइटल थोड़े वियर्ड होते हैं, बट उनमें हमेशा एक हिडन मीनिंग छुपा होता है जो आपको movie देखकर ही समझ आएगा। इस स्टोरी के दो मेन कैरेक्टर्स हैं, जोजे जो एक हैंडीकैप लड़की है एंड सुनियो जो प्रीटी मच नॉर्मल है। एक ब्यूटीफुल इंसिडेंट के कारण इनकी मुलाकात होती है। कुछ समय बाद ये दोनों एक दूसरे को अपना ड्रीम बताते हैं, जहां जोजे का ड्रीम है वर्ल्ड को एक्सप्लोर करना, क्योंकि उसकी डिसेबिलिटी के कारण वो बचपन से काफी ज्यादा प्रोटेक्टेड एंड कंजर्वेटिव एनवायरनमेंट में रही है एंड उसके लिए दुनिया काफी छोटी है और इसीलिए वो वर्ल्ड को एक्सप्लोर करना चाहती है। वेयर एज सुनियो जो पूरा नॉर्मल है उसका ड्रीम है फिशेस के साथ तैरना। I know इसमें कैरेक्टर्स थोड़े बड़े हैं, स्टिल उनके dreams childish, but dreams mature ही कब होते हैं। movie की खास बात यह है कि आपको कहीं भी टिपिकल रोमकॉम वाली फीलिंग नहीं आएगी। Every scene is like something new and refreshing. और इस ताजा माल को एनिमेट करा है स्टूडियो बोन्स ने। दूसरे नंबर पे है वेदरिंग विथ you, जिस anime की वजह से मुझे पार्ट 1 में बहुत सुनना पड़ा है, जबकि वो movie तब रिलीज भी नहीं हुई थी यार। मकोटो शिंकाई, जिन्होंने आज तक हमें काफी सारी ऑसम मूवीज दी है लाइक your name etcetera, उनकी हर movie लिस्ट में कहीं ना कहीं जगह बना ही लेती है और इस बार ये दूसरे पे घुस गई। इसके नाम का मीनिंग अगर गूगल करने जाए तो movie का सेंस बिल्कुल चेंज हो जाएगा, बट movie सेंसलेस नहीं है। स्टोरी रिवॉल्व करती है हीना और होदाका के अराउंड। हीना जिसे अपना घर चलाने के लिए काफी ऐसे काम करने पड़ते हैं जो वो करना नहीं चाहती, और होदाका जो एक घर से कहीं दूर आ गया है। दोनों की पहली मुलाकात एक कैफे में होती है जहां हीना एक वेट्रेस है और इसी मुलाकात के बाद उनका मिलना काफी फ्रीक्वेंट हो जाता है। अब ये कोइंसिडेंस है या कुछ और, ये तो मैं आप पर छोड़ता हूँ। और अब उसे लोग सनशाइन गर्ल के नाम से जानते हैं, जिसके पास एबिलिटी है वेदर को कंट्रोल करने की। और ये दोनों जगह जगह जाके लोगों की जिंदगी में रोशनी डालते, बट क्या ये रोशनी उनके लाइफ में अंधेरे का कारण बन सकती है? I think ये ऑब्वियस है, because हीना जो कर रही है वो इनडायरेक्टली नेचर को अपोज करना होता है and one way or another nature को अपोज करके किसी का भला नहीं हुआ है। इसे मैंने थिएटर पे देखा था जो कि सिर्फ 2 घंटे की movie है। कमेंट में बताइए आपको इसका थिएटर एक्सपीरियंस कैसा लगा था। नंबर 1, ये पोजीशन किसी भी anime सीरीज या movie को देने के पहले काफी ज्यादा सोचना पड़ता है कि ये शो वर्थ it है या नहीं, ओवररेटेड तो नहीं। बट शायद ये पहली बार है जब मुझे ग्रेव ऑफ the fireflies को नंबर 1 पे रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई। 90s में आई एक वॉर movie जिसका इम्पैक्ट अभी भी काफी ज्यादा है। ऊपर से गिबली स्टूडियो का मसाला, जैसे कि इसके नाम में ही ग्रेव है तो आपने गेस कर ही लिया होगा कि इस movie में टिपिकल हैप्पी एंडिंग नहीं है। But you can't expect a Horror story to have a happy ending. हाँ हाँ मुझे पता है ये डायलॉग एरन का है, अब AOT के 14 मत बोलना। सिंस ये movie वॉर के बारे में है, जिन्होंने आज तक वॉर सामने से नहीं देखी, नहीं मैंने भी नहीं देखी, तो ये movie हम जैसों को विजुअली वो चीजें दिखाकर हमारे दिल के टुकड़े करने वाली है। स्टोरी है एक भाई और एक बहन के बारे में जिनके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है और अब भाई जिसका नाम मैं भूल गया, उसकी बहन अभी भी छोटी है और काफी ज्यादा जिद्दी, जो एक तरह से सही भी है। अब बचपन में जिद्दी कौन नहीं होता, बच्ची को पता ही नहीं ना कि वॉर एग्जैक्टली होता क्या है। ये movie देखने के बाद आपका वॉर के अगेंस्ट काफी ज्यादा नजरिया चेंज हो जाएगा। सो अगर आप किसी चीज के कॉन्सिक्वेंस को जानना चाहते हैं बिना उसे एक्सपीरियंस करे तो movie को चेकआउट करना तो बनता है। बाय the way ये सारी मूवीज की लिंक हमारे discord server पे आपको मिल जाएगी, तो आप वहां पधारना जरूर। तो मिलता हूँ आपसे किसी नए दिन या रात किसी नए वीडियो के साथ। टिल then, जय भद्रकाली।